नमस्का दोस्तों मैं आपका होस्ट आपका गाइड इज्वल बहुत बहुत स्वागाज़ करता हूँ अपने चैनल गाइड फोड़ा कुजवल में दोस्तों आपर जियो की तरफ से बहुत सबर्दस्त अनॉस्मेंट किये गए हैं जैसे कि आपको इंतजार था जियो का 5G स्मार्टफोन कब लॉंच होगा जियो का 5G प्लैन कब तक आएगा क्या लिमिटेड 5G हमें अभी भी मिलने वाला है जियो का एयर फाइबर कब लॉंच होगा तो इन सब के बारे में अगर आपको डाउट था तो इस वीडियो को देखते रहेगा नए अनॉस्मेंट बताने वाला हो इस वीडियो में और पूरा अपडेट दूँगा न्यू जो अभी एग्यम हुई है मतलब अनुवल जियो म 5G plans की देखो अभी annual journal जो meeting हुई है 46th वहाँ पर कोई भी 5G plan को लेकर बात नहीं हुई है क्योंकि यहाँ पर बताया गया था पिछले साल की जो भी आप क्या सकते हो complete installation है जियो 5G का वो all और पूरे इंडिया में दिसंबर 2023 तक किया जाएगा और राज भी या मीटिंग में म इसके लिए यहाँ पर clap करना बंता है बट अभी यहाँ पर 5G की plans को लेकर कोई भी update नहीं आया मतलब क्या cost वगयरा होने वाला है या unlimited plan ही चलने वाले है मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी unlimited ही यहाँ पर चलने वाला है मतलब Jio welcome offer के तहते हैं यहाँ पर आपको unlimited 5G data मिल नही वाला है क्योंकि इसको ऐसा बताया तो गया नहीं कि कब बंद किया जाएगा और क्या plan वगयरा वगयरा तो यह आपके लिए good news हो सकती है अब अगर बात करते हैं Jio के 5G smartphone को लेकर तो कापी लोग यहाँ पर सोच रहे थे कि Jio का 5G smartphone के मतलब कह सकते हो कुछ specifications या launch date हमें पत की तो air fiber की यहाँ पर आपके सकते हो जो date होने वाली है वो announce कर दी गई हाला कि launch नहीं किया गया है और क्या plan वगयरा ऐसा कुछ launch नहीं हुआ है लेकिन हाँ इन्होंने date बता दी है कि date को यह launch करने वाले है Jio का air fiber air fiber आप कह सकते हो एक high broadband service है जिसमें कि wirelessly आपका जो internet है वो आपके आप कह सकते हो air fiber तक आएगा मतलब आपके घर तक जो internet है 5G speed में high speed में आएगा वहाँ पर कोई wire की जरूत नहीं पड़ेगी जैसे अभी आप broadband setup करते हो तो wire घर तक आता है किसी कंभे पोल से ऐसा air fiber में नह 19 September इसकी launch date है वो बताई जा रही है मुके सम्मानी जी के द्वारा official date जो है वो आ गई है कि गनेश चतुरसी जो सुब दिन है वहाँ पर हम जो जियो का air fiber है वो launch करने वाले है मतलब 19 September को कुछ और भी announcement हुई है तो मैं आपको sort में बता देता हूँ जैसे कि यहाँ पर बताय जा रहा है कि जियो का स्मार्ट होम नाम से भी एक service जो है वो इनकी आने वाली है जो की यूज करेगी जियो fiber and जियो air fiber का यहाँ पर यह उताय जा रहा है कि जियो smart home यहाँ पर जो है वो नया जियो router and जियो setup box भी लाने वाला है ठीक है जियो setup box will be a gateway that will offer tv channel मतलब यहाँ पर जियो setup box जो होने वाला वो एक gateway होने वाला जो कि tv channel streaming content large screen game digital apps वगेरा वगेरा चीज़े आपको provide करेगा जो जियो smart home app होने वाला है वो include करेगा e remote ठीक है मतलब e remote यहाँ पर रहेगा आपके जियो setup box के लिए जिसको कि आप ऐसा gamepad में भी अपने smartphone को बदल पाऊगी यूज कर ठीक है जियो home smart automation यहाँ पर आपको एक नाम से जो service है वो भी मिलेगी जो कि आपको provide करेगा जियो security देगा आपके home security cameras के साथ में आपको alert भेजेगा live feed and आपको बहुत भी चीज़े जो है वो बताएगा जियो का cloud PC यहाँ पर एक service जो है वो भी यहाँ पर launch होने वाली है जो कि introduce हुई है जियो also introduced हा जियो cloud PC virtual PC in partnership with Google NHP तो इन्होंने Google NHP के साथ में मिलकर यहाँ पर जो है वो एक जियो cloud PC नाम से भी जो है वो एक service को announce करने का बोला है तो दोस्तों यही कुछ बड़ी announcement थी इस AGM में यहाँ पर आप कह सकतो जियो air fiber को लेकर काफी ज़यदा excited थे तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो भी गनेश चतूरती के दिन जो है वो 19 सितंबर को जियो का जो air fiber है वो क्याल कीगा